वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर which is the part of study for civil services. दोस्तों, आज के वीडियो में उत्तर प्रदेश current affairs के अंतर्गत हम देखने वाले हैं अक्टूबर का बचा हुआ current affairs. प्रीवियस वीडियो में हमने इसके कुछ जो पार्ट है उसको कंप्लीट कर लिया है, बाकी कुछ बचा हुआ है अक्टूबर माह का current affairs. यहाँ पर हम अक्टूबर 2022 का current affairs आज कंप्लीट कर लेंगे। पूरा एक साल का current affairs हम देख रहे हैं जो कि आपकी आगामी सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। स्पेशली uppsc प्रीलिम्स के लिए को टारगेट कर कर ही ये सीरीज चल रही है। तो अगर आप uppsc प्रीलिम्स के एग्जाम को देने वाले हैं तो ये सीरीज़ पूरा देखिए। इसके कई सारे हमने पार्ट कर लिए हैं जिसमें हमने जनवरी, अ, फरवरी 2023 से, फरवरी 2023 से स्टार्ट किया था, तो फरवरी 2023 का, इसके बाद जनवरी 2023 का current affairs पढ़ा, फिर हमने दिसंबर 2022 का पढ़ा, उसके बाद नवंबर 2022 का, अक्टूबर 2022 का current affairs फिर हम अभी देख रहे हैं। इसके बाद हम सितंबर 2022 का स्टार्ट करेंगे और ऐसे ऐसे करते जनवरी 2022 तक का कंप्लीट करेंगे। क्लियर है? ठीक है, तो लास्ट वीडियो में हमने यहाँ देखा था उत्तर प्रदेश औद्योगिक निवेश और रोजगार प्रोत्साहन नीति 2022 आई है। इसके बाद अगली जो योजना है उत्तर प्रदेश महिला सामर्थ्य योजना, ये आई अक्टूबर माह में। वलिनी मिल्क प्रोड्यूसर और काशी मिल्क प्रोड्यूसर कंपनी के प्रति महिला किसानों के सकारात्मक रुझान को देखते हुए अक्टूबर 2022 में यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, इन्होंने प्रदेश में दूध के उत्पादन को बढ़ाने के लिए इस योजना को जो है प्रारंभ किया। तो दूध का उत्पादन बढ़ाने वाली महिलाओं से संबंधित योजना है महिला सामर्थ्य योजना। इसके तहत रायबरेली, गोरखपुर, बरेली, प्रयागराज, लखनऊ में 5 मिल्क प्रोड्यूसर कंपनी की स्थापना की जाएगी। ठीक है, इसको देख चुके थे हालाँकि। इसके बाद अगली योजना है सतलुज जल विद्युत निगम परासन और सौर परियोजना, इसको भी हम देख चुके हैं। इसे अक्टूबर 2022 के अंत में चालू किया गया था। कहाँ पर? कालपी तहसील के पारासन सोलर पार्क में 75 मेगावाट की सौर ऊर्जा परियोजनाओं को चालू करने की घोषणा की गई थी। ठीक है, इसके बाद आगे देखते हैं अगली जो योजना है उत्तर प्रदेश के सभी जिलों में स्थापित होंगे खेलो इंडिया सेंटर। जैसे कि वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना चलती है ना उत्तर प्रदेश में, इसकी तर्ज पर कई सारी योजनाएँ चालू हुई हैं और वैसे ही वन डिस्ट्रिक्ट वन प्ले या फिर एक खेल हर जिले में स्थापित किया जाएगा एक खेलो इंडिया सेंटर, यानी कि हर एक जिले से खिलाड़ियों को प्रमोट किया जाएगा, प्रोत्साहित किया जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोग खेल के प्रति मोटिवेट हों, खेल के प्रति अपना जो है रुझान बढ़ाएँ। तो इसके लिए हर जिले में खेलो इंडिया सेंटर स्थापित करेंगे। सितंबर 2022 में उत्तर प्रदेश के खेल और युवा कल्याण राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार के गिरीश चंद्र यादव ने बताया कि एक जिला एक उत्पाद योजना की तर्ज पर अब एक जिला एक खेल योजना भी प्रदेश में लागू की जाएगी। इस योजना के तहत सभी जिलों में खेलो इंडिया सेंटर की स्थापना की जाएगी।
ठीक है, इसके बाद अगली योजना है उत्तर प्रदेश मातृभूमि पोर्टल। अक्टूबर 2022 में प्रदेश सरकार ने उत्तर प्रदेश मातृभूमि पोर्टल लॉन्च किया। इस पोर्टल के माध्यम से कोई व्यक्ति, निजी संस्था अपने या फिर अपने पूर्वजों के नाम पर किसी ग्राम पंचायत में विकास कार्य, अवस्थापना सुविधा का विकास करा सकता है। इसमें होने वाले कुल खर्च का चालीस फीसदी रकम जो है वो सरकार देगी। इस पोर्टल के अंतर्गत होने वाले निर्माण कार्य पर जो है शिला पट्टिका में संबंधित व्यक्ति या उसके पूर्वजों के नाम लिखे जाएंगे। तो ये मातृभूमि पोर्टल लॉन्च किया गया है। ठीक है, यानी कि अगर आप कहीं पर कोई निर्माण कार्य, विकास कार्य करवाना चाहते हैं अपनी इच्छा के अनुसार, अगर आपका जैसे कि आप शहर में आके बस गए और आपके पूर्वज किसी गांव से बिलोंग करते थे, किसी गांव में रहते थे और आप चाहते हैं आप उस गांव का विकास करना चाहते हैं, जैसे कि कुछ भावनाएं जुड़ी होती हैं ना, तो उसी के तहत अगर आप उस क्षेत्र का विकास करना चाहते हैं, वहाँ कुछ सुविधाएँ देना चाहते हैं वहाँ के लोगों के लिए, तो अगर आप अपनी इच्छा से ऐसा काम करते हैं तो आपका जो कुल खर्च होगा उसमें से चालीस प्रतिशत खर्च सरकार देगी। तो ये इस पोर्टल के तहत जो है किया गया। इसके बाद जॉर्डन में एशियन चैंपियनशिप का प्रतिनिधित्व करेंगे गोरखपुर के गोविंद। तो जॉर्डन में 30 अक्टूबर से 12 नवंबर तक होने वाली मुक्केबाजी की एशियन चैंपियनशिप में उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले के गोविंद साहनी देश का प्रतिनिधित्व करेंगे। ठीक है, तो जो ये एक चैंपियनशिप थी मुक्केबाजी से संबंधित है, तो इनका जो नाम है ये याद रखें कि गोविंद साहनी किससे संबंधित है, किस खेल से संबंधित है, मुक्केबाजी से। ठीक है, और इन्होंने नेतृत्व किया एशियन चैंपियनशिप का। इसके बाद अगली जो न्यूज़ है, सौर ऊर्जा क्षेत्र में सूर्य मित्र तैयार करने की योजना, ये इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछ सकते हैं। ठीक है, उत्तर प्रदेश सरकार ने पर्यावरण संरक्षण को लेकर पहल के तहत नई सौर नीति को मंजूरी देते हुए करीब दस हजार सूर्य मित्र बनाने की घोषणा की है। नई सौर ऊर्जा नीति के अंतर्गत उत्तर प्रदेश सरकार बुंदेलखंड में ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर विकसित करने की योजना बना रही है। सौर ऊर्जा प्लांट लगाने के लिए सार्वजनिक उपक्रमों को एक रुपये प्रति एकड़ प्रति साल के हिसाब से तीस वर्ष के लिए जमीन लीज पर देने का प्रावधान किया गया है। तो ये बहुत बड़ी बात है, सौर ऊर्जा के लिए ये काम सरकार जो है करेगी। सूर्य मित्र तैयार करने की योजना बनाई गई है, उत्तर प्रदेश राज्य सरकार की योजना है, आपसे ये भी पूछ सकते हैं। इसके बाद कुछ वन लाइनर के फॉर्म में हम इंपॉर्टेंट फैक्ट कवर करने वाले हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दो अक्टूबर 2022 को गांधी जयंती मनाते हैं। गांधी जयंती के अवसर पर उत्तर प्रदेश में विशेष सड़क सुरक्षा अभियान चलाया गया था। दो अक्टूबर 2022 को राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जयंती और लाल बहादुर शास्त्री जयंती के अवसर पर उत्तर प्रदेश सरकार ने लगभग एक लाख सात हजार सात सौ चौहत्तर गरीब परिवारों को स्वच्छ पेयजल के लिए नल कनेक्शन देकर इतिहास रचा। तो यहाँ पर जो है नल कनेक्शन देकर इतिहास भी रचा गया, इतने सारे लोगों को नल कनेक्शन दिए गए एक ही दिन में। ठीक है, तो यहाँ पर दो अक्टूबर को दो महत्वपूर्ण जयंतियाँ होती हैं, एक तो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की जयंती और दूसरी होती है लाल बहादुर शास्त्री जी की जयंती, दोनों ही याद रखना है। ठीक है, क्लियर है ना यहाँ पर। इसके बाद अगला देखते हैं, पाँच अक्टूबर 2022 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गोरखपुर के स्थित शहीद अशफाक उल्ला खां प्राणी उद्यान में तेंदुए के दो मादा शावकों का नाम भवानी और चंडी रखा। तो यहाँ पर दो मादा शावक हैं जिनका नाम रखा गया।
इसके बाद अगला जो फैक्ट है, सितंबर 2022 में महान गायिका लता मंगेशकर को उनकी तिरानवेवीं जयंती, नाइन्टी थर्ड जो जयंती है उस पर श्रद्धांजलि देने के लिए उत्तर प्रदेश के धार्मिक स्थल अयोध्या में चौदह टन वजनी वीणा की चालीस फुट ऊंची मूर्ति लता मंगेशकर चौक पर स्थापित की गई है। ठीक है, तो आपसे एग्जाम में ये पूछ सकते हैं कि ये जो है इतनी बड़ी वीणा जो है इसकी मूर्ति कहाँ पर स्थापित की गई है, तो ये लता मंगेशकर चौक पर जो है बनाई गई है। ये अयोध्या में स्थित है, ठीक है, लता मंगेशकर चौक, और इसका उद्घाटन जो है भी किया गया, स्थापित की गई। इसके अलावा अगला जो फैक्ट है, उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थनगर के डुमरियागंज तहसील के सरकारी पूर्व माध्यमिक विद्यालय हसुड़ी औशानपुर में देश के पहले अंतरिक्ष प्रयोगशाला का निर्माण किया जा रहा है। तो भाई ये देश की पहली इसलिए महत्वपूर्ण हो जाएगी। आपसे पूछेंगे कहाँ पर कर, किया जा रहा है देश की पहली अंतरिक्ष प्रयोगशाला का निर्माण, तो ये हो रहा है सिद्धार्थनगर के डुमरियागंज तहसील के सरकारी पूर्व माध्यमिक विद्यालय हसुड़ी औसाकपुर में, ठीक है, औसानपुर में। इसके बाद अगला तथ्य देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला तथ्य है, उत्तर प्रदेश के King George Medical University Lucknow में पहला स्किन बैंक बनेगा जो जले हुए मरीजों की शीघ्र स्वस्थ होने में मदद करेगा। तो यहाँ पर स्किन बैंक बनाया जाएगा, कहाँ पर? लखनऊ में। याद रखिए किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी बहुत महत्वपूर्ण तथ्य है। इसके बाद अगला है, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अपने कार्यकाल में बाबा विश्वनाथ की नगरी काशी का सौ बार दौरा करने वाले पहले मुख्यमंत्री बन गए हैं। तो भाई इन्होंने अपने कार्यकाल में सौ बार काशी विश्वनाथ नगरी का दौरा कर लिया। दिसंबर 2023 तक केवल गर्भगृह ही नहीं बल्कि मंदिर के संपूर्ण भूतल का निर्माण पूर्ण कर लिया जाएगा तथा 2024 की मकर संक्रांति के बाद रामलला को गर्भगृह में स्थापित कर दिया जाएगा। यह अयोध्या के राम मंदिर की बात हो रही है। इसके बाद है डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश जल्द ही रक्षा अध्ययन और प्रौद्योगिकी का एक स्कूल स्थापित करेगा जहां छात्र रक्षा क्षेत्र की बारीकियों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हमने उत्तर प्रदेश के अक्टूबर माह से संबंधित कुछ वन लाइनर फैक्ट देखे। इसके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं सितंबर माह के करंट अफेयर की ओर। स्टार्ट करते हैं सितंबर महीने का करंट अफेयर। सबसे पहली न्यूज़ यहाँ पर है, लखनऊ में गोमती तट पर बनेगी 108 फीट ऊंची हनुमान प्रतिमा। लखनऊ के गोमती नदी, आप सबको पता ही होगा कि लखनऊ किस नदी के किनारे है, गोमती नदी के किनारे। ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है तथ्य, तो याद रखें। तो यहाँ पर एक जो है घाट है, देवराहा घाट, इसके पास में हनुमंत धाम वाटिका में राम भक्त भगवान हनुमान जी की 108 फीट फीट ऊंची जो प्रतिमा है इसका निर्माण जल्द ही प्रारंभ होगा। ठीक है, कितने फीट ऊंची होगी? 108 फीट। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जुलाई 2022 में हनुमान जी की मूर्ति का शिलान्यास भी किया। इसके बाद अगली न्यूज़ है, पंडित लच्छू महाराज की जयंती के अवसर पर दो दिवसीय समारोह का आयोजन किया गया। लच्छू महाराज जो है कथक से संबंधित हैं, कथक जो है यहाँ का राजकीय नृत्य है, तो यहाँ से जो है संबंधित है। विख्यात कथक गुरु कथकाचार्य पंडित लच्छू महाराज लखनऊ के नर्तक बिरजू महाराज की जयंती के अवसर पर 31 अगस्त से 1 सितंबर 2022 तक दो दिवसीय नवन समारोह का आयोजन किया गया। कहाँ पर किया गया? लखनऊ के हैं, ठीक है। तो इस समारोह का जो है आयोजन किया गया। इसके बाद अगली न्यूज़ है उत्तर प्रदेश बेरोजगारी से लड़ने में अव्वल। तो भाई ये बताया गया है, चलिए देख लेते हैं। सितंबर 2022 में उत्तर प्रदेश सरकार ने दावा किया कि देश में बेरोजगारी से लड़ने में उत्तर प्रदेश का प्रदर्शन अव्वल रहा है। भले बहुत सारे रिजल्ट रुके हुए हैं, लेखपाल का रिजल्ट भी नहीं आया, बहुत सारी जो है वैकेंसी नहीं आई है, फिर भी ये जो आंकड़ा है अब सरकार कहती है तो मानेंगे। Centre for monitoring Indian economy के आंकड़ों के मुताबिक देश भर में अगस्त में आठ दशमलव तीन फीसदी बेरोजगारी रही है। उत्तर प्रदेश में ये आंकड़ा तीन दशमलव नौ फीसदी पर रहा है। अभी आप बजट भी देखेंगे ना तो अभी जो नया बजट आया है 2023-24 का, उसमें भी बताया गया है कि उत्तर प्रदेश में जो बेरोजगारी की दर है वो बहुत कम हुई है पिछले वर्षों की तुलना में। अगर 2017 से तुलना की गई है उसमें, आगे हम बजट का भी पढ़ेंगे तो उसमें भी देखेंगे कि उसमें भी बहुत कम जो है बताया गया है। हालांकि अब आंकड़े ये कहते हैं पर एक्चुअल में तो ठीक है, सब देखते ही हैं। आप लोग कमेंट करके बताएं आपकी राय क्या है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं। खैर हमें तो पढ़ना है, हमारा जो एग्ज़ाम है उसके लिए तो ये तथ्य हम याद करेंगे ही। अगला जो हमारा तथ्य है, स्मार्ट बन रही उत्तर प्रदेश की ग्राम पंचायतें। तो भाई ग्राम पंचायतों को स्मार्ट बनाया जाएगा। प्रदेश का 33% ग्रामीण क्षेत्र इंटरनेट और वाईफाई की सुविधा से उपलब्ध जो है रहेगा, उपलब्ध कराई जाएगी। 33% ग्रामीण क्षेत्र में उत्तर प्रदेश का जो है पूरे जितना भी ग्रामीण इलाका है उसमें से 33% को इस सुविधा से जो है लैस किया जाएगा। आत्मनिर्भरता के लक्ष्य को प्राप्त करने हेतु ग्राम पंचायतों में हाई स्पीड इंटरनेट और वाईफाई की सुविधा जो है दी गई है। अच्छा, जो अभी इस बार का बजट आया है उसका लक्ष्य ही है आत्मनिर्भर यूपी, ये इसका लक्ष्य ही रखा गया है, तो ये काम जो है किए जाएंगे। उत्तर प्रदेश के छः जिलों में खुलेंगे मेडिकल कॉलेज। सितंबर 2022 में केंद्र सरकार ने viability gap funding BGF scheme के तहत उत्तर प्रदेश के छः जिलों में नए मेडिकल कॉलेज खोलने की सैद्धांतिक सहमति दी है। अब ये एग्जाम में आपसे पूछ सकते हैं छः जिले कौन कौन से हैं, इनके नाम याद रखने हैं। इस योजना के तहत PPP model, public private partnership mode पर महोबा में, मैनपुरी में, बागपत में, हमीरपुर में, हाथरस में और कासगंज में मेडिकल कॉलेज खोलने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। ठीक है, तो एम एम एच एच के से याद कर लीजिए, ऐसे याद हो जाएगा, या फिर के एम एम एच एच से याद कर लीजिए, महोबा, मैनपुरी, बागपत, हमीरपुर, हाथरस और कासगंज। ठीक है, एक जिला एक मेडिकल कॉलेज कार्यक्रम के तहत ये काम हो रहा है। ठीक है, तो अब एक चीज़ ये भी यहाँ से याद कर लें कि ये काम भी यहाँ पर जो है जारी रहेगा। उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार का प्रयास है प्रदेश भर के सभी पचहत्तर जिलों में मेडिकल कॉलेज खोलने का। ठीक है, तो मतलब एक जिला एक मेडिकल कॉलेज, हर एक जिले में मेडिकल कॉलेज रही, ये अच्छी योजना है। प्रदेश के अमेठी, औरैया, बिजनौर, बुलंदशहर, चंदौली, गोंडा, कानपुर देहात, कौशाम्बी, कुशीनगर, लखीमपुर खीरी, ललितपुर, पीलीभीत, सोनभद्र, सुल्तानपुर जिले में 2022-23 तक मेडिकल कॉलेजों को जो है मिलेंगे। तो यहाँ पर जो है मेडिकल कॉलेज खोले जाएंगे। ठीक है, इसके बाद अगला जो है कन्नौज को इत्र पर्यटन स्थल के रूप में विकसित करेगी सरकार। कन्नौज का इत्र, कन्नौज तो जाना ही जाता है इत्र नगरी के नाम से, तो यहाँ पर इत्र पर्यटन स्थल के रूप में इसको विकसित किया जाएगा कि लोग आएंगे और इसको इत्र पर्यटन स्थल के रूप में जानेंगे और यहाँ पर लोग विजिट करने आएंगे। ठीक है, यहाँ के इत्र को जो कि देखेंगे आके, यहाँ के इत्र की जो है देश विदेश में भी फिर ज़्यादा ये फेमस होगा अगर पर्यटन स्थल के रूप में ये विकसित हो गया तो। उत्तर प्रदेश सरकार ने कन्नौज को एक जिला एक उत्पाद के अंतर्गत इत्र पर्यटन स्थल के रूप में विकसित करने का फैसला किया है। कन्नौज में बनने वाले परफ्यूम पार्क का पहला चरण 15 नवंबर 2022 तक पूरा हो जाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने कन्नौज को इत्र, कन्नौज का जो इत्र है उसको अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बढ़ावा देने की योजना बनाई है। इसका उद्देश्य है 250 करोड़ रुपए के इत्र व्यवसाय को 25,000 करोड़ रुपए तक ले जाना। ठीक है, अभी 250 करोड़ रुपए है जो है यहाँ की वैल्यू। इसके बाद अब ये जो व्यवसाय है इत्र का, जो परफ्यूम का बिजनेस है, ये 25,000 करोड़ तक ले जाना है सरकार को। एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत कन्नौज के इत्र को वैश्विक बाजार में स्थापित करने के प्रयास में जुटी उत्तर प्रदेश सरकार अगले साल फरवरी 2022 में पहली बार इंटरनेशनल इत्र फेस्टिवल की मेजबानी भी करेगी। इंटरनेशनल इत्र, ये इंटरनेशनल है, ये चीज़ याद रखें तो बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ से हो जाता है। पहली बार हो रहा है उत्तर प्रदेश में, अंतर्राष्ट्रीय फेस्टिवल है, इंटरनेशनल फेस्टिवल है। ठीक है, तो ये जो है कहाँ पर हो रहा है, उत्तर प्रदेश में होगा, कहाँ पर, कन्नौज में। इंटरनेशनल इत्र फेस्टिवल में इत्र उद्योग में अग्रणी फ्रांस समेत यूरोप और मिडिल ईस्ट समेत अनेक अग्रणी देशों के प्रतिनिधि मंडल को आमंत्रित किया जाएगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, आपसे एग्जाम में पूछ सकते हैं, तो याद रखें। तो यहाँ पर हमने सितंबर माह के कुछ फैक्ट भी देखे, इसके अलावा अक्टूबर का हमने कंप्लीट कर लिया। सितंबर का और करंट अफेयर बाकी है जिसको अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए आपसे भी चैनल के साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, वीडियो को लाइक जरूर कर दें। study for civil services के कोई भी आप पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो इन नंबर्स पर कॉल करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। यहाँ पर तीन तीन नंबर दिए हुए हैं, किसी पर भी आप कॉल करेंगे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, मुस्कुराते रहें, पढ़ाई करते रहें। Thank you for watching this video, thank you so much.